नमस्ते दोस्तों, ओल्ड इस गोल्ड में आपका स्वागत। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा के अंदर आज हम आपको घरेलू घरेलू से भी घरेलू, जो रात और दिन ऐसा कोई टाइम नहीं जाता है जिस टाइम अपन उसका उपयोग नहीं करते। ये घरेलू जो मसाला है उसका नाम है जीरा। जीरा के अंदर कितने गुण होते हैं शायद आपको मालूम नहीं, तो इसका विशेष परिचय देने की जरूरत नहीं क्योंकि उसमें बेकार समय खराब होगा। तो जीरे के सीधे मैं आपको फायदा बताता हूँ। ये कई तरह का होता है, लेकिन जो जनरली घरों में काम में लिया जाता है उसी को जीरा यानी कि सबसे ज़्यादा वही काम आता है। हर एक चीज़ की कई प्रजातियां होती है, वो एक अलग बात है। हाँ, तो जीरे के लाभ मैं आपको बताता हूँ। दांत का दर्द, काले जीरे के उबले हुए पानी में कुल्ला करने से दांतों का दर्द दूर होता है। काला जीरा भी होता है। तीन ग्राम जीरे को भूनकर चूर्ण बना लें तथा उसमें तीन ग्राम सेंधा नमक मिलाकर बारीक पीसकर मंजन बना लें। इस मंजन को मसड़ों पर करने से सूजन और दांतों का दर्द खत्म होता है। इसका अगला फायदा, पेशाब का बार बार आना, जीरा, जायफल और काला नमक दो दो ग्राम की मात्रा में कूट पीट के चूर्ण बना लें। फिर इस मिश्रण को अनानास के सौ एम एल रस के साथ खाने से लाभ होता है। जीरे का अगला फायदा, मुंह की बदबू, मुंह में बदबू आती हो तो जीरे को भून कर खाएं। इस प्रयोग से मुंह की बदबू खत्म हो जाती है। मलेरिया बुखार, एक चम्मच जीरे को पीस कर दस ग्राम गुड़ में मिला लें। इसकी तीन खुराक बना लें और बुखार चढ़ने के पहले एक खुराक दोपहर को, एक शाम को दें तो इससे मलेरिया बुखार रुक जाता है। एक चम्मच जीरा बिना सेका हुआ पीस ले, इसका तीन ग्राम गुड़ में मिलाकर तीन गोलियां बना ले। निश्चित समय पर ठंड लगकर आने वाला मलेरिया के बुखार को ग्यारह घंटे के बीच गोली खाएं। कुछ दिन रोज इसका प्रयोग करें, इससे मलेरिया का बुखार ठीक हो जाता है। काला जीरा, एलुआ, सौंठ, काली मिर्च, बकायन के पेड़ की निम्बोली तथा करंजवे की मेंगी को पीसकर छोटी छोटी गोलियां बना लें। इसे दिन में तीस तीन तीन घंटे के अंतर से एक एक गोली खाने से मलेरिया का बुखार ठीक हो जाता है। पुराना बुखार, कच्चा पिसा हुआ जीरा एक ग्राम, इतना ही गुड़ में मिलाकर दिन में तीन बार लेने से पुराना से पुराना बुखार भी ठीक होता है। पाचक चूर्ण, पाचक चूर्ण के अंदर जीरा, सौंठ, सेंधा नमक, पीपर, काली मिर्च, ये प्रत्येक सभी को समान मात्रा में लेकर बारीक पीस के चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को एक चम्मच खाने के बाद ताज़ा पानी के साथ खाने से भोजन जल्दी पच जाता है। जीरा भी बड़ी बेहतरीन जीरा है।
हाँ खूनी बवासीर खूनी बवासीर के अंदर जीरा, सौंफ, धनिया को एक एक चम्मच लेके एक गिलास पानी में उबालें तथा आधा रह जाए तो छान के पी लें। इसमें एक चम्मच देसी घी भी मिला सकते हैं। सुबह शाम लेने से बवासीर का रक्त गिरना बंद होता है। ये गर्भवती स्त्रियों के बवासीर में अधिक लाभ करता है जीरा। हाँ अगला जो जीरे का फ़ायदा है, चेहरा साफ़ करने के लिए जीरे को उबाल कर उस पानी से मुँह धोएँ, इससे चेहरे की सुंदरता बढ़ती है। तो वहाँ ब्यूटी पार्लर जाने की क्या ज़रूरत है, बेकार पैसे खर्च करने, जब जीरे से ही काम हो जाता है। इसका अगला लाभ, <clears throat> खुजली और पित्ती। जीरे को पानी में उबालकर उस पानी से शरीर को धोने से शरीर की खुजली और पित्ती ठीक होती है। पथरी की सूजन तथा मूत्र रुकावट, इन कष्टों में जीरा चीनी समान मात्रा में पीसकर एक एक चम्मच ताजे पानी से तीन बार खाने से सूजन और पथरी और पेशाब में रुकावट ये सब ठीक होते हैं। स्तनों में गांठें, दूध पिलाने वाली महिलाओं के स्तन में गांठ पड़ जाए तो जीरे को पानी में पीसकर स्तन पर लेप करें, इससे लाभ होगा। जीरा। हाँ इसका अगला प्रयोग, स्तनों का जमा हुआ दूध निकालना। जीरा 50 ग्राम को गाय के घी में भूनकर इसमें खांड 50 ग्राम की मात्रा मिला दें। इसे 55 ग्राम की मात्रा में सुबह पाँच पाँच ग्राम की मात्रा में सुबह शाम प्रयोग करना चाहिए। इससे गर्भाशय में शुद्धि होती है और छाती में दूध बढ़ जाता है। जिन बहन बेटियों के स्तन में दूध की वृद्धि के लिए जीरा सफ़ेद, सौंफ तथा मिश्री तीनों को अलग अलग चूर्ण बना करके बराबर मात्रा में रख लें। इसे एक चम्मच की मात्रा में दूध के साथ दिन में तीन बार देने से प्रसूता स्त्री के दूध में अधिक वृद्धि होती है। सफ़ेद जीरा तथा सांठी के चावलों को दूध में पकाकर पीने से कुछ ही दिनों में स्तनों का दूध बढ़ जाता है। 125 ग्राम जीरा सेककर उसमें 125 ग्राम पीसी हुई मिश्री मिला दें। इसे एक चम्मच भर रोज सुबह और शाम को खावें। इससे स्तनों में दूध बढ़ जाता है। अजीर्ण के अंदर तीन से छह ग्राम भुना हुआ जीरा में थोड़ा सेंधा नमक मिला करके पानी में दिन में तीन बार पीने से अजीर्ण बिल्कुल ठीक हो जाता है। पेचिस और पेचिस के अंदर सूखे जीरे का 12 ग्राम पाउडर, ढाई सौ एम मक्खन इसके साथ दिन में तीन चार बार चाटें तो पेचिस ठीक हो जाती है। खट्टी डकारें जिनको आती है तो पाँच दस ग्राम जीरे को घी में भूनकर गर्म कर लें। इसे भोजन के समय चावल में मिलाकर खाने से खट्टी डकार आना बंद होता है। खांसी खांसी के अंदर जीरे का काढ़ा तथा कुछ दानों को चबाकर खाने से खांसी एवं कफ ठीक होता है। रतौंधी की बीमारी जिनको होती है, रात को नहीं दिखता।
आंवला और कपास के पत्तों को मिलाकर ठंडे पानी में पीसकर लेप बना लें। कुछ दिनों तक लगातार इस लेप को सिर पर पट्टी बांधने से रतौंधी ठीक होती है। जीरे का चूर्ण बनाकर सेवन करने से रतौंधी यानी कि रात में दिखाई न देना, इसमें लाभ होता है। बिच्छू का जहर, बिच्छू का जहर जीरा और नमक को पीसकर घी और शहद में मिलाकर थोड़ा सा गर्म करके बिच्छू के डंक पर लगाएं, इससे आराम आ जाता है। बुखार, जीरे का पाँच ग्राम चूर्ण पुराने गुड़ के साथ मिलाकर गोलियां बनाकर खाने से बुखार पुराना जो आता है वो ठीक हो जाता है। अम्ल पित्त के कारण सीने में जलन होने पर, भोजन के बाद छाती में जलन होने पर धनिया और जीरे का चूर्ण एक एक चम्मच मिला करके खाने से लाभ मिलता है। आंख की रोशनी के लिए जीरे को रोज खाने से गर्मी दूर होती है और आंख की रोशनी बढ़ती है। जीरा कोई मामूली चीज नहीं है। अब आप ये मत सोचना भी घर के अंदर जीरा पड़ा है। हाँ, विष, जिनको विष का असर हो जाता है, जीरा और शक्कर पानी में भिगोकर सात दिन खाने से कोई दवा का विष या कोई दवा का साइड इफेक्ट अगर हो वो ठीक हो जाता है। अंडकोश में अगर सूजन हो तो 10 ग्राम जीरा और 10 ग्राम काली मिर्च पीस कर पानी में उबालकर उस पानी से अंडकोश को धोने से सूजन मिट जाती है। 10-10 ग्राम जीरा और अजवाइन पानी में पीस कर थोड़ा गर्म करके अंडकोश पर लेप करने से अंडकोश की वृद्धि रुक जाती है। अंडकोश की जलन, सफेद जीरा के चूर्ण को शराब में मिलाकर लेप करने से अंडकोश की जलन और सूजन ठीक होती है। दमा का रोग, दमा के रोग होने पर जीरा, काली मिर्च, नमक और मट्ठा मिलाकर सेवन करना चाहिए। डकारें आना, एक चम्मच पिसा हुआ जीरा सेक कर एक चम्मच शहद में मिलाकर खाने से आराम आता है। गर्भाशय का बढ़ा हुआ होना, गर्भाशय अगर जब बढ़ जाता है तो जीरा और हाथी के नख, खैर हाथी का नख नहीं मिलना, इसको छोड़िए आप। हाँ, अगला जो इसका प्रयोग है, जिन बहन बेटियों को औलाद नहीं लगती, बांझपन जिसे कहते हैं, इसको ठीक करने के लिए, बांझपन को दूर करने के लिए, अगर औरत की कमर में दर्द हो रहा है तो समझ लेना चाहिए कि उसके गर्भाशय के अंदर का मांस बढ़ गया है। इसके लिए हाथी के खुर को पूरी तरह जलाकर बिल्कुल बारीक पीसकर चूर्ण बना लें। फिर पाँच ग्राम चूर्ण को काला जीरा के साथ मिलाकर इसमें अरंडी का तेल भी मिला दें। इस तेल को एक रुई के फोए में लगाकर योनि में गर्भाशय के मुंह के ऊपर लगातार तीन दिन रखने से बांझपन दूर होता है। यदि स्त्री के पेट में दर्द हो तो समझना चाहिए कि गर्भाशय में जाला है, इसलिए काला जीरा, सुहागा, भुना हुआ बच, कूट पाँच पाँच ग्राम लेकर बारीक पीस लें। फिर इसे एक ग्राम की मात्रा रुई में लगाकर योनि में गर्भाशय के मुंह पर तीन दिन लगातार रखना चाहिए। देखिए, इसमें जो हाथी का जो खुर होता है, खुर, खुर का मतलब हाथी के पांव का जो नाखून होता है, उसे खुर बोलते हैं, नीचे यूँ होता है। तो वैसे तो ये बहुत दुर्लभ चीज़ है। वैसे ये जो नागा साधु लोग हाथी को लेके आते हैं तो उनके साथ में पाँच सात हाथी होते हैं। तो देखिए, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। उनसे थोड़ा रिक्वेस्ट करें और उनको भोजन पानी की व्यवस्था कर दें तो वो लोग खुर को काट के दे देते हैं। हाँ अगला मैं जो प्रयोग बता रहा हूँ आपको, कोष्ठबद्धता यानी कि कब्जी। भुना हुआ जीरा 120 ग्राम और धनिया भुना हुआ 80 ग्राम, काली मिर्च 40 ग्राम, नमक 100 ग्राम, नमक की जगह सेंधा लें, दालचीनी 15 ग्राम और नींबू का रस 15 मिलीलीटर, देसी खांड 200 ग्राम आदि को बारीक पीस कर चूर्ण बना लें। इसमें से दो दो ग्राम की खुराक बनाकर सुबह शाम खाने से कब्जी ठीक होती है और भूख बढ़ती है। इसका अगला प्रयोग 25 ग्राम काला और सफ़ेद भुना हुआ जीरा, पीपर 25 ग्राम, सौंठ 25 ग्राम, काली मिर्च 25 ग्राम, काला नमक 25 ग्राम को मिलाकर पीस कर रख लें। बाद में 10 ग्राम भुनी हुई हींग को मिला लें। फिर इस बने हुए को नींबू का रस मिलाकर छोटी छोटी मटर के बराबर गोलियाँ बना लें और खाना खाने के बाद एक एक गोली सुबह शाम खाने से अजीर्ण ठीक होती है और कोष्ठबद्धता रुकती है और भूख लगती है। पेट की गैस, पेट की गैस बनने पर जीरा, सौंठ, बच और भुनी हुई हींग इनको पीस कर रख लेवें और थोड़ा सा चूर्ण चार पाँच ग्राम की मात्रा पानी के साथ लेने से पेट की गैस खत्म होती है। जिनको बहन बेटियों को या किसी को भी अगर उल्टी या जी मिचलाता है तो कदम के छाल के रस को अगर जीरे और मिश्री के साथ पिलाया जाए तो उल्टी और बुखार और दस्त वह सब ठीक हो जाते हैं। एक चम्मच भुने हुए जीरे को बारीक चूर्ण में एक चम्मच शहद में मिलाकर रोजाना खाने के बाद उल्टी होना ठीक हो जाती है। जिनको खाना खाने के बाद उल्टी होती है वो ठीक हो जाती है। मुंह के छाले, मुंह के छालों में जीरा को भूनकर और सेंधा नमक जीरे के बराबर मिलाकर पीस लें। इसे मुंह में लगाने से छाले ठीक होते हैं। दस्त, पतले दस्त, सफेद जीरा के बारीक चूर्ण को आधा से दो ग्राम की मात्रा में दही के साथ रोजाना दो तीन बार खाएं। इससे दस्त का आना बंद होता है, भोजन पच जाता है, भूख कम लगती है तो वो लगने लग जाती है। सेके हुए जीरे में आधा चम्मच की मात्रा शहद डालकर दिन में एक बार चाटें। पतले दस्त होने पर जीरे को सेक कर आधा चम्मच शहद में मिलाकर चार बार चाटें। खाना खाने के बाद छाछ में सेका हुआ जीरा काला नमक मिलाकर पिएं। इससे लूज मौसम बंद हो जाएंगे। खाना खाने के बाद छाछ में सिका हुआ जीरा को काले नमक के साथ खाने से दस्त में लाभ मिलता है। एक सफेद जीरा, दो कली लहसुन और थोड़ी सी सौंठ और थोड़ी सौंफ और एक आध लौंग, इनको अनार के फल के चार दानों को डाल करके भून के और फिर इसे चूर्ण बना करके एक चम्मच की मात्रा दिन में तीन बार खाने से पुराने जो दस्त आते हैं वो बंद हो जाते हैं। जीरा और चीनी को बारीक पीस कर चूर्ण बनाकर एक चम्मच की मात्रा छाछ के साथ पिलाने से अतिसार या बार बार दस्तों का आना बंद हो जाता है। हाँ, हिचकी का रोग। आधा से दो ग्राम सफेद जीरा सुबह शाम घी के साथ सेवन करने से हिचकी की बीमारी ठीक होती है। जीरे की बीड़ी बनाकर पीने से भी हिचकी का आना बंद होता है। सिरका में जीरा डालकर उबाल लें, इसे छानकर पिएं, इससे हिचकी में लाभ होता है। जीरे और पीपली को पीसकर पाउडर बना लें, इसमें थोड़ा मोरपंख की भस्म मिला लें, इसे एक दो ग्राम की मात्रा शहद के साथ सेवन करने से हिचकी बंद होती है। आधे से दो ग्राम जीरा सफेद जिसको घी के साथ सुबह शाम सेवन करने से हिचकी में लाभ होता है, इसका धूम्रपान भी हिचकी में लाभ करता है। गर्भपात, खैर इसको छोड़िए। हाँ, मुंह के रोगों के अंदर छालों में काला जीरा, कूट एवं इंद्रजो, इन सबको मिलाकर चबाने से मुंह के छाले और मुंह का घाव तथा मुंह की दुर्गंध ठीक होती है। मुंह की दुर्गंध जीरा को भूनकर खाने से सांस की बदबू खत्म होती है। गर्भवती स्त्री की उल्टी जीरे को रेशमी कपड़े में लपेटकर बत्ती बना लें, इसे जलाकर धुआं सूंघने से पुरानी से भी पुरानी उल्टी बंद हो जाती है। जीरे के कुछ गुण और हैं, मैं आपको बताता हूं। पेशाब के साथ अगर खून आता है तो सफेद जीरा आधे से दो ग्राम की मात्रा मिश्री के साथ पानी में घोटकर रोज दो तीन बार पीने से लाभ होता है। इसका अगला प्रयोग, कान से अगर कम सुनाई देता है तो थोड़े से जीरे को दूध के साथ फांकने से कम सुनाई देने वाला का रोग ठीक होता है। जिनका जीभ मिचलाता है तो जीरे को नींबू के रस के अंदर भिगोकर छाया में सुखा लेते हैं, उसके बाद उसके सेवन से गर्भवती स्त्री का जीभ मिचलाना बंद हो जाता है। बवासीर, बवासीर के अंदर सात जीरा, काला जीरा, इनका काढ़ा बनाकर इससे बवासीर के मस्से धोने से आराम मिलता है। जीरा मिश्री को कूटकर पानी के साथ खाने से बवासीर के दर्द में आराम मिलता है। जीरा, सौंफ और धनिया एक एक चम्मच लेकर एक गिलास पानी में मिलाकर पानी खत्म होने तक उबालें, फिर पानी को छानकर उसमें एक चम्मच घी मिलाकर प्रतिदिन सुबह शाम पीने से बवासीर के अंदर आराम मिलता है। काली जीरी, काला जीरा, ये 25-25 ग्राम को भून करके भुनी हुई काली जीरी 25 ग्राम मिलाकर कपड़ छान चूर्ण बना लें। इसको तीन ग्राम की मात्रा सुबह शाम पानी के साथ लेने से आराम मिलता है। संग्रहणी, जिनको लूज मौसम हर समय आते रहते हैं, संग्रहणी पांच ग्राम जीरा, छोटी हरड़ लहसुन की भुनी हुई पुत्ती, तीनों को तवे पर भून कर पीस लें। इसे गर्म पानी से या मट्ठा या लस्सी के साथ लेने से संग्रहणी, अतिसार आदि रोग दूर होता है। गुर्दे के रोग के अंदर काला जीरा 20 ग्राम, अजवाइन 10 ग्राम, काला नमक 5 ग्राम पीसकर सिरके में मिलाकर तैतीस ग्राम सुबह, यानी कि तीन तीन ग्राम सुबह शाम लेने से लाभ होता है। मासिक धर्म की जो परेशानियां बहन बेटियों को होती है तो काला जीरा पाँच ग्राम, अरंडी का गूदा दस ग्राम, सौंठ पाँच ग्राम, तीनों को बारीक पीसकर लेप तैयार कर लें। इसे पंद्रह दिनों तक पेट पर लेप करना चाहिए। ये उपचार पंद्रह दिनों तक प्रतिदिन करना चाहिए। इससे मासिक धर्म खुलकर आने लगता है तथा नसों की पीड़ा भी ठीक हो जाती है। काला जीरा छह ग्राम, दालचीनी छह ग्राम, सौंठ, चित्रक और चीता और सौंप, ये ये छह छह ग्राम की मात्रा में लेकर सौ एम एल पानी के अंदर इसको उबालें। जब पच्चीस एम एल ये पानी रह जाए तो इसे तीस से पचास एम एल की मात्रा में दिन में दो तीन बार सेवन करने से मासिक दर्द का दर्द जो होता है वो ठीक होता है। जिनको आंव आती है, पेचिस के अंदर रक्त आता है, तो तीन ग्राम काला जीरा और अनार के पत्तों को पानी में उबालकर पीने से खूनी पेचिस के रोगी का रोग दूर हो जाता है। जिनको अग्निमंद होती है और भूख नहीं लगती, हाजमे की खराबी होती है, दस ग्राम जीरा, दस ग्राम सौंठ, पंद्रह दाने पीपल, बीस दाने काली मिर्च को बारीक पीसकर चूर्ण बना लें। इसमें थोड़ा सा सेंधा नमक मिलाकर आधा आधा चम्मच की मात्रा में सुबह और शाम को गुनगुने पानी के साथ लेने से लाभ मिलता है। दो चम्मच जीरे को पानी में उबाल लें। जब पानी आधा कप रह जाए तो इसे तीन बार तीन खुराक बना करके लेने से भी लाभ मिलता है। जीरा, सौंठ, बच, भुनी हींग, काली मिर्च, लौंग को दस दस ग्राम की मात्रा में लेकर पीसकर चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में चुटकी भर चूर्ण पानी के साथ सेवन करें। जीरा दस ग्राम, चंदा नमक दस ग्राम, सज्जी खार दस ग्राम, सौंठ दस ग्राम, पीपल दस ग्राम, काला नमक दस ग्राम, अजमोद दस ग्राम, हींग दस ग्राम और हरड़ दस ग्राम की मात्रा लेकर पीसकर बारीक चूर्ण बना लें। इस चूर्ण में चालीस ग्राम निसोत मिला करके और तीन तीन ग्राम की मात्रा पानी के साथ दो बार लेने से पेट की पाचन शक्ति बढ़ती है। ये मेरा जहाँ तक ख्याल है कि हिंगाष्टिक चूर्ण हो सकता है। ये बड़े हाजमेदार अच्छा चूर्ण है। इसका अगला फायदा प्रदर रोग के अंदर बहन बेटियों को प्रदर रोग के अंदर दो ग्राम सफेद जीरे का चूर्ण और एक ग्राम मिश्री के चूर्ण को कड़वे नीम की छाल के काढ़े के साथ शहद में लेने से सफेद पानी का आना बंद हो जाता है। जीरा और मिश्री को बराबर मात्रा में पीसकर चूर्ण बनाकर रख लें। फिर इस चूर्ण को चावल के दोहन के साथ सेवन करने से श्वेत प्रदर में लाभ मिलता है। एक चम्मच जीरा लेकर तवे पर भून लें, फिर इसे पीसकर थोड़ी सी चीनी मिलाकर पाक लें। इससे श्वेत प्रदर मिट जाता है। पथरी पथरी के अंदर जीरे और चीनी को बराबर मात्रा में पीसकर चूर्ण बना लें। एक एक चम्मच सुबह शाम ठंडे पानी से लेने से पथरी ठीक होती है। एसिडिटी, हाँ, एसिडिटी के अंदर जीरा, धनिया, मिश्री तीनों को बराबर पीसकर दो दो चम्मच की मात्रा सुबह शाम लेने से ठंडे पानी से अम्लपित्त ठीक होता है। जीरे के पाँच ग्राम चूर्ण को गुड़ के साथ लेने से भी अम्लपित्त में आराम मिलता है। एक ग्राम जीरे में एक ग्राम धनिया मिलाकर थोड़ी सी मात्रा में मिश्री मिलाकर लेने से अम्लपित्त ठीक होता है। जीरा और चीनी का चूर्ण बना लें। इस चूर्ण को आधा चम्मच की मात्रा में दूध के साथ लेने से फायदा होता है एसिडिटी में। चालीस ग्राम जीरा सफेद और चालीस ग्राम धनिया, इनको पानी के साथ पीसकर बत्तीस ग्राम घी मिला करके पका लें। फिर इस मिश्रण को छह ग्राम से लेकर पंद्रह ग्राम तक की मात्रा में सेवन करने से एसिडिटी में आराम मिलता है। सफेद जीरा, काला जीरा, बच्चे, भुनी हींग और काली मिर्च को बराबर मात्रा में पीसकर चूर्ण बनाकर आधा आधा चम्मच सुबह शाम लेने से भी एसिडिटी में आराम मिलता है। जिनको दर्द और सूजन होती है तो दो चम्मच जीरा एक गिलास पानी में डालकर गर्म करके सेक करने से लाभ मिलता है। सेक के बाद जीरे को पीसकर दर्द वाली जगह लेप से लाभ मिलता है। जिनको गर्मी अधिक लगती है तो जीरा, मिश्री, रीटा की फांट आदि मिलाकर शरबत की तरह घोटकर प्रतिदिन तीन या चार बार सेवन करने से जलन, प्यास और गर्मी से शांति मिलती है। इससे पेशाब खुलकर और साफ आता है, जिसके कारण शरीर की गर्मी निकल जाती है। इसके अलावा जिनको बहन बेटियों के स्तनों में दर्द होता है, सूजन होती है, तो सफेद जीरे को शराब के साथ पीसकर स्तन पर लेप करने से स्तनों का दर्द और सूजन समाप्त हो जाती है। अब ये नहीं लिखा कि स्तन आदमियों के या स्त्रियों के, देखिए ये नहीं लिखा हुआ। हाँ, डायबिटीज के अंदर दस ग्राम काला जीरा, दस ग्राम मिर्च, मिर्च का मतलब काली मिर्च, तथा तुलसी के दस बारह पत्ते लेकर इन्हें पीस कर लुगदी बना लें और इसमें तो थोड़ी काली मिर्च डाल के चने के बराबर की गोलियां बना लें। दो दो गोली रोजाना पानी के साथ सुबह शाम लेने से डायबिटीज में लाभ होता है। स्तनों का उभार, काला जीरा आधे से दो ग्राम की मात्रा में लेकर थोड़ी सी मिश्री को डालकर पीने से जो स्तनों का उभार है वो विकसित हो जाते हैं। गिल्टी और ट्यूमर, गिल्टी और ट्यूमर के अंदर जीरा, हाउबेर, कड़वा कूट, गेहूं, बेरिजन कांजी में पीसकर लेप करने से लाभ होता है। पेट में कीड़े अगर हो गए हैं तो काला जीरा का चूर्ण शहद के साथ मिलाकर पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। सात जीरा को उबालकर काढ़ा बना लें, इस काढ़े पीने से पेट के कीड़े मर जाते हैं। सभी प्रकार के दर्द, शरीर में सभी प्रकार के दर्द, हाँ, तो इसके लिए 40 ग्राम अम्लवेत, 20 ग्राम काला नमक, 10 ग्राम काली मिर्च, 80 ग्राम हाँ ये को बारीक पीस करके रख लें, फिर इसको नींबू के रस में मिलाकर छोटी छोटी गोलियां बना लें और दो बार गर्म पानी के साथ लेने से शरीर में कहीं दर्द ठीक होता है। नाक के रोग में जीरे का चूर्ण, घी और चीनी को एक साथ मिलाकर खाने से पीनस जुकाम ठीक होता है। इसके अलावा पेट का दर्द, पिसा हुआ जीरा दो ग्राम को शहद के साथ गुनगुने पानी में मिलाकर खाने से पेट का दर्द ठीक होता है। सफेद जीरा को शराब के साथ पीसकर पेट पर लेप करने से आराम मिलता है। बारीक पिसा हुआ जीरा तीन तीन ग्राम को सुबह ये गर्म पानी के साथ लेने से पेट में आराम मिलता है। भुना हुआ काला जीरा 120 एम एल शहद के साथ लेने से आराम मिलता है। इसके अलावा ये स्तनों की कई बीमारियों को ठीक करता है, एक्जिमा के अंदर भी ये ठीक करता है और पेशाब की रुकावट को ठीक करता है, योनि के दोषों को ठीक करता है, गठिया रोग में आराम देता है और चमड़ी की कई बीमारियों में ठीक करता है, हृदय की दुर्बलता में ये फायदा करता है, चेचक में ये फायदा करता है, सफेद दाग में ये फायदा करता है, जल जाते हैं तो उसके ऊपर भी फायदा करता है और लिंग के अंदर भी।